Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. आज की क्लास में हम english reading करना सीखेंगे। जी हाँ, कुछ ऐसे छोटे छोटे वर्ड्स मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जिनको सही तरीके से पढ़ना मैं आपको बताऊंगी और साथ ही उनका मीनिंग भी मैं आपको बताऊंगी। तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखना, क्योंकि यही वो शब्द हैं जो आपको शुरुआत से अंग्रेजी सीखने में काफी मददगार साबित होंगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि बहुत मेहनत लगी है वीडियो बनाने में, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लो। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की क्लास।
सबसे पहले लिखा है आई, क्या पढ़ते हैं इसे हम? आई पढ़ते हैं, ठीक है। फिर है WE, इसे पढ़ते हैं वी, क्या पढ़ते हैं? वी। फिर है SHE, इसे हम पढ़ते हैं she, क्या पढ़ेंगे? She, सी नहीं she, ठीक है। फिर है HE, इसे पढ़ते हैं ही, HE he. FOR, इसे हम पढ़ते हैं फॉर, क्या पढ़ते हैं? फॉर पढ़ते हैं। तो चलिए एक बार इनका मीनिंग भी देख लेते हैं। तो आई का मतलब होता है मैं, आई यानी मैं, ठीक है। अपने आप के लिए हम आई का इस्तेमाल करते हैं। फिर है वी, वी का मतलब होता है हम या हम लोग। वी का मतलब क्या होता है? हम या हम लोग, ठीक है। फिर है she, she का मतलब होता है हिंदी में वह, शी यानी वह, और शी का इस्तेमाल होता है किसी फीमेल के लिए यानी किसी स्त्री के लिए, ठीक है। फिर है ही, ही का मतलब भी वह होता है, शी का मतलब भी वह होता है और ही का मतलब भी वह होता है हिंदी में, लेकिन ही का इस्तेमाल होता है किसी पुरुष के लिए यानी किसी मेल के लिए, ठीक है। फिर है फॉर, फॉर का मतलब होता है के लिए, फॉर यानी के लिए। अब नेक्स्ट देखते हैं ए, इसे हम क्या पढ़ते हैं? ए पढ़ते हैं। फिर है AN, इसे पढ़ते हैं हम एन, क्या पढ़ते हैं? एन। फिर है IT, इसे पढ़ते हैं इट, क्या पढ़ते हैं? इट पढ़ते हैं। फिर है HER, इसे हम पढ़ते हैं हर, क्या पढ़ते हैं? हर। AND, इसे हम पढ़ेंगे एंड, क्या पढ़ेंगे? एंड। तो चलिए एक बार इनका आप मीनिंग भी जान लेते हैं। ए का मतलब होता है एक, ए यानी एक, और ए का इस्तेमाल वहाँ पर होता है जब कोई शब्द किसी कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा हो। कॉन्सोनेंट यानी व्यंजन। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कॉन्सोनेंट क्या होता है। देखिए, इंग्लिश अल्फ़ाबेट में ए से लेके जेड तक जो हमारे इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स होते हैं उसमें से A E I O U तो हमारे वॉवल्स होते हैं और बाकी के जो बचे हुए जितने भी होते हैं वो सभी हमारे कॉन्सोनेंट्स कहलाए जाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए पेन है। पेन में पी क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट है, यानी कि व्यंजन है। ठीक है, A E I O U में से तो नहीं है ना पी, यानी कि पी हमारा कॉन्सोनेंट है। तो यहाँ पर पी से शुरू हो रहा है ये, यानी कि कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहा है, तो इसमें क्या आएगा? अ पेन आएगा। ठीक है, उसी तरीके से बुक, बुक में भी बी क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट है, यानी कि व्यंजन है, इसलिए इसके आगे भी अ बुक आएगा। ठीक है, एक किताब, एक पेन, ठीक है, या एक कार, अ कार, ठीक है, इस तरीके से। फिर है एन। एन का मतलब भी एक होता है, ए का मतलब भी एक और एन का मतलब भी एक होता है, लेकिन एन का इस्तेमाल होता है जब कोई शब्द वो किसी वॉवल से शुरू हो रहा हो, वॉवल यानी स्वर से। तो इंग्लिश में वॉवल्स कौन से हैं? A E I O U हमारे वॉवल्स हैं। इनसे अगर कोई शब्द शुरू होता है तो वहाँ पर हम एन का इस्तेमाल करते हैं। जैसे एप्पल, एप्पल में ए क्या है? कौन वॉवल है, यानी कि स्वर है, तो यहाँ पर हम एन एप्पल इस लिखते हैं। ठीक है, उसी तरीके से ऑरेंज, ऑरेंज में ओ क्या है हमारा? वॉवल है, तो इसलिए यहाँ पर हम क्या लिखते हैं? एन ऑरेंज लिखते हैं। ठीक है, क्लियर हुई ये चीज़।
फिर है IT it. It का मतलब होता है यह, इट यानी यह। फिर है हर, HER हर। हर का मतलब होता है उसका या उसकी। हर का मतलब उसका या उसकी होता है और हर का इस्तेमाल होता है किसी फीमेल के लिए यानी किसी लड़की के लिए। ठीक है। एंड, एंड का मतलब होता है और, एंड यानी और। जैसे हम कहते हैं ना कि पेन और कॉपी, पेन एंड कॉपी, या आइसक्रीम और chocolate, ice cream and chocolate, तो एंड का मतलब और निकलता है। क्लियर हुआ?
अगला शब्द है DID, इसे हम पढ़ते हैं डिड। क्या पढ़ते हैं? डिड पढ़ते हैं। फिर है HOW, इसे पढ़ते हैं हाउ। क्या पढ़ते हैं? हाउ पढ़ते हैं। फिर है THIS this, THIS this. THAT That, THAT that, ONLY only. क्या पढ़ते हैं इसे? ओनली। तो चलिए एक बार इसका मीनिंग भी जान लेते हैं। डिड का मतलब होता है किया, डिड यानी किया। डिड क्या है? पास्ट है डू का। फिर है how. How का मतलब होता है कैसे। हाउ यानी कैसे, तुम कैसे हो, how are you, इस तरीके से। फिर है this. This का मतलब होता है यह। दिस यानी यह। दिस का इस्तेमाल कहाँ पर होता है? जब कोई चीज़ एक हो लेकिन हमारे पास में हो तो वहाँ पर दिस का इस्तेमाल होता है। जैसे यह मेरी किताब है, किताब मेरे पास रखी हुई है और एक है, तो this is my book. ठीक है। उसी तरीके से यह मेरा पेन है, तो पेन एक है और मेरे पास में रखा हुआ है, तो this is my pen. ठीक है। फिर है that. That का मतलब होता है वह। दैट यानी वह। दैट का इस्तेमाल होता है जब कोई चीज़ एक हो लेकिन हमसे दूर हो, तो वहाँ पर दैट का इस्तेमाल होता है। जैसे वह मेरी कार है, एक कार है लेकिन दूर रखी है मुझसे, तो that is my car. ठीक है। अब ये जैसे वह मेरी किताब है, यानी कि किताब एक है लेकिन मुझसे दूर रखी हुई है, तो that is my book. Clear है। फिर है ओनली। ओनली का मतलब होता है केवल। ओनली यानी केवल। नेक्स्ट देखते हैं HAVE, have. क्या पढ़ते हैं इसे? हैव पढ़ते हैं। फिर है SOME, इसे हम पढ़ेंगे सम। क्या पढ़ेंगे? सम। MAKE make, क्या पढ़ते हैं इसे? मेक पढ़ते हैं। फिर है ABOUT, इसे हम पढ़ते हैं अबाउट। क्या पढ़ते हैं? अबाउट पढ़ते हैं। फिर है मच, MUCH, इसे पढ़ते हैं मच। चलिए इसका मीनिंग जान लेते हैं। हैव का मतलब होता है पास है। हैव का मतलब क्या होता है? पास है। जैसे मेरे पास एक कार है, I have a car. ठीक है। फिर है सम। सम का मतलब होता है कुछ। सम यानी कुछ। फिर है मेक। मेक का मतलब होता है बनाना। मेक यानी बनाना, किसी चीज़ को बनाना, मेक। फिर है अबाउट। अबाउट का मतलब होता है बारे में। अबाउट यानी बारे में। मच। मच का मतलब होता है ज़्यादा या बहुत। मच यानी ज़्यादा या बहुत। जैसे कहते हैं ना कि अरे ये बहुत ज़्यादा है, जैसे आपको किसी ने कुछ खाने को दिया तो आपको अरे ये तो बहुत ज़्यादा है, it's too much, इस तरीके से। क्लियर है। नेक्स्ट है IS, is. इसे हम क्या पढ़ते हैं? इज़ पढ़ते हैं। फिर है AM, M, क्या पढ़ते हैं? एम। फिर है OR, और।
BY by, BY by. DO do. तो चलिए एक बार इनका मीनिंग जान लेते हैं। इसका मतलब होता है है, इज़ यानी है। तो वह एक लड़की है, she is a girl, ठीक है। तो वह एक लड़की है, तो यहाँ पर है के लिए इसका इस्तेमाल हुआ है, she is a girl, ठीक है। एम, एम का मतलब होता है हूँ, एम यानी हूँ। जैसे कहते हैं ना कि मैं नाच रही हूँ, I am dancing, इस तरीके से। और का मतलब होता है या, और यानी या। जैसे कहते हैं ना कि चाय लोगे या कॉफ़ी, तो इसे इंग्लिश में कैसे कहते हैं? टी और कॉफ़ी, ठीक है। और यानी या। बाय, बाय का मतलब होता है द्वारा, बाय यानी द्वारा। Do, do यानी करना। HIS, इसे हम पढ़ते हैं हिज। क्या पढ़ते हैं? His. ARE, इसे पढ़ते हैं आर. YOU, इसे पढ़ते हैं you. BUT but, BUT but. HAD had, क्या पढ़ेंगे? हैड। तो चलिए एक बार इनका मीनिंग जान लेते हैं। हिज का मतलब होता है उसका या उसकी। हिज का मतलब क्या होता है? उसका या उसकी। हिज का इस्तेमाल होता है किसी लड़के के लिए, यानी कि किसी मेल के लिए। फिर है आर, ARE, इसे हम पढ़ते हैं आर, और आर का मतलब होता है हैं। आर यानी हैं। जैसे कहते हैं ना कि हम अच्छे दोस्त हैं, we are good friends, इस तरीके से। यू, यू का मतलब होता है तुम या आप, ठीक है। यू यानी तुम या आप। तो इंग्लिश में चाहे कोई आपसे बड़ा है या छोटा है, दोनों के लिए ही हम यू का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। फिर है बट, बट का मतलब होता है लेकिन, बट यानी लेकिन। हैड का मतलब होता है था या थी। हैड यानी था या थी। जैसे कहते हैं ना कि मेरे पास एक कार थी, I had a car, ठीक है। या मेरे पास एक घर था, I had a house, इस तरीके से। क्लियर है? यहाँ पर पूरी होती है हमारी आज की क्लास। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ नीचे कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना, और अभी तक जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो सब्सक्राइब भी कर लेना।